हे दोस्तों, welcome है आपका फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। स्कॉटलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में T twenty international game series start होने वाली है, जो कि स्कॉटलैंड के होम वेन्यूज पे ही होगी, क्योंकि आप लोग समझ सकते हैं ऑस्ट्रेलियन टीम की प्रैक्टिस से कोई भी टीम आती है तो स्कॉटलैंड से होते हुए इंग्लैंड की तरफ जाती है, मेनली बड़ी जो अपोजिशंस रहती हैं। तो यहाँ पे स्कॉटलैंड से टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सीरीज खेलेगी, उसके बाद में टीम ऑस्ट्रेलिया जो है वो इंग्लैंड की तरफ मूव करने वाली है। तो आप तरीके से कह सकते हैं कि प्रैक्टिस गेम हो सकता है ऑस्ट्रेलियन टीम्स के लिए। लेकिन अपने होम वेन्यूज पे स्कॉटलैंड विद द बैट बहुत अच्छा प्ले करती है, यहाँ पर बड़े बड़े स्कोर्स बनाती है। तो क्या होगा स्मॉल कॉन्टेस्ट में तो हम सभी के कॉम्बिनेशन बनेंगे नाइन टू के, या फिर हो सकता है कोई बहुत ज़्यादा चतुर आदमी हो तो वो एट थ्री का कॉम्बिनेशन बना लेगा। लेकिन जब हम लोग ग्रैंड लीग खेल रहे होंगे और स्कॉटलैंड पहला बैट फर्स्ट कर रही होगी, तब हमारी कंडीशंस कुछ अलग होगी, क्योंकि एक भी बैटर या एक भी ऑलराउंडर ऐसा हुआ जिसको हमने अवॉइड किया और उसने ट्वेंटी का स्कोर कर दिया और एक सिंगल विकेट ले लिया, और कोई एक ऑस्ट्रेलियन बॉलर उसने केवल एक ही विकेट लिया और वो बैटिंग नहीं करने आया, एक ही बॉलर एक विकेट नहीं, एक विकेट ही लिया और उसके ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स है, और वहीं स्कॉटलैंड के जो बैटर है जिसने ट्वेंटी रन का कॉन्ट्रीब्यूशन किया है और एक विकेट लिया है, तो वो फिर आपके ड्रीम टीम के अंदर आ जाएगा। तो कैसे कॉम्बिनेशन बनेगा उसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताऊंगा, करंट फॉर्म किन प्लेयर्स की कैसी चल रही है, उसके बाद में हम लोग नेक्स्ट थिंग्स जो है वो डिसाइड डिस्कस करने वाले हैं। स्कॉटलैंड ऑस्ट्रेलिया दोनों की फॉर्म्स की बात करते हैं तो वर्ल्ड कप के बाद में अब टी ट्वेंटी इंटरनेशनल गेम्स जो है वो ये खेलने वाले हैं। इसको ऑस्ट्रेलिया का पता ही है, लास्ट मैच हारी थी against the India, Gross Islet के अंदर मैच था, वहां पर हारे थे ये। वहीं स्कॉटलैंड भी अपना टी ट्वेंटी इंटरनेशनल जो वर्ल्ड कप में था वहीं खेले थे और वहां पर ये हारे थे। रिसेंटली इन्होंने जो इनके ओमान से सीरीज जो चल रही थी उसमें खेले थे ओडीडी क्रिकेट के अंदर, और सॉरी ओडीआई क्रिकेट के अंदर। तो दोनों ही टीम्स टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेलने वाली है। क्या पे कहाँ पे खेलेगी? Grand cricket club ground, Raeburn Place, Edinburgh, यानी एडिनबर्ग में होने वाला है। और ये गेम जो है वो डे गेम होने वाला है। यहाँ पर जरूर इंडियन टाइम के हिसाब से साढ़े छः बज रहा है, लेकिन वहाँ पर ये चार घंटे का डिफरेंस है हमारे और उनमें टाइम में। तो कम से कम वहाँ पर कितना बज रहा होगा, दो ढाई के अराउंड ये मैच जो है वो स्टार्ट हो जाएगा, है ना। एग्जैक्ट टाइम नहीं पता है, लेकिन चार घंटे के आसपास फर्क है, तो ढाई बजे के आसपास स्टार्ट होगा, तो डे गेम रहेगा, ठीक है। अब ये डे गेम आपको हेल्प करेगा, ठीक है, कैसे टीम में आपको हेल्प करेगा, टीम बनाते वक्त तो बताऊंगा। इस क्रिकेट क्लब के अंदर अब तक 24 मैचेस हो चुके हैं, 16 टाइम बैटिंग फर्स्ट ने और 8 टाइम चेजिंग टीम ने विन किया। खैर यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला कि ऑस्ट्रेलिया पहले बैट करेगा या पहले बॉल करेगा, लेकिन फर्क तब पड़ेगा जब स्कॉटलैंड जो है वो पहले बैट कर रहा होगा। मैं आपको समझा ही चुका हूँ कि एक बॉलर जिसने 20 रन या फिर एक ऑलराउंडर जिसने 20 रन का कंट्रीब्यूशन और एक विकेट ले लिया, तो और ऑस्ट्रेलिया का एक बॉलर जिसने एक ही विकेट लिया, तो वो फर्क डालने वाला है। तो अगर पहले बैट कर गई ना टीम कौन सी, ये अपने स्कॉटलैंड, तो हमारे कॉम्बिनेशन बहुत हमें अच्छे से बनाने होंगे मेगा कॉन्टेस्ट के। खैर मैं सब कुछ पॉइंट आपके साथ में डिस्कस करूंगा।
और 89 विकेट्स लास्ट 10 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स के अंदर गिरे हैं, 44 विकेट्स पेसर्स को मिले हैं, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा पिच के फोटो भी दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको कुछ चीजें दिखाना चाहता हूं कि स्कोर्स देखिए यहाँ पर 213, 141, 159, Jersey, Italy, Scotland, Denmark, Ireland सभी यहाँ पर खेले हैं जिन्होंने स्कोर्स यहाँ पर बनाए हैं और जनरली पेसर्स को अच्छी खासी मदद इस विकेट पे मिली है, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। फिर सेकंड इनिंग में आई तो सेकंड इनिंग में पेसर्स का डोमिनेशन तो बिल्कुल ग्रीन है, यानी सेकंड इनिंग में पूरे पेसर्स ही डोमिनेट करेंगे, ये अब तक हुआ है। हालांकि बड़ी टीम्स नहीं खेली हैं, लेकिन पेसर्स डोमिनेट करते हैं। और क्यों डोमिनेट करते हैं मैं आपको पिच का फोटो दिखाता हूँ, ठीक है। ये पेस और स्पिन का देखिए, सेकंड इनिंग में पेसर्स जो है पूरा ही डोमिनेट कर जाते हैं, तो बेस्ट ऑप्शन होगा आप लोग कैप्टनसी दे सकें ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स को। फर्स्ट बॉल में भी देना ही है वो तो, लेकिन फर्स्ट इनिंग में स्पिनर्स थोड़ा गेम में रहते हैं। अब मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो बताने वाला हूँ वो ये है कि अभी रिसेंट का जो पिच है ना वो कैसा है। ये रहा आपके सामने पिच, ठीक है। मैं अपना फेस हटाता हूँ ताकि आपको क्लियरली विजिबल रहे। ये देखिए, ये ड्रोन व्यू है, जहां से भी मेरे को फुटेज मिलता है मैं आपके लिए लेकर आ जाता हूँ। कुछ अनइवन बाउंड्री डायमेंशंस आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन ये शॉर्ट बाउंड्रीज वाला ग्राउंड है जहां पर एक तरफ की जो एंड है ना वहां पर आपको 70 मीटर की बाउंड्री मिलेगी, बाकी जो अदर एंड जो रहेंगे ना उसमें आपको 60 के आसपास सिक्सटी मीटर्स वाली बाउंड्री जो है वो मिलने वाली है। ये अभी रिसेंटली जुलाई का है, जहां पर इन्होंने पोस्ट किया था इनके ऑफिशियल्स पे कि दो पिचेस जनरली ये यूज होंगे, तो यानी तीन मैचेस की टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सीरीज है उसके अंदर तो दो पिचेस यूज होने वाली, एक तो ये हो सकती है और एक ये हो सकती है। तो ये अभी रिसेंट का फोटो है जुलाई मंथ का, ठीक है। तो बिल्कुल अच्छी सी टोन नजर आ रही है ग्रीन, तो ध्यान रखिएगा। मैं यहाँ पर मूवमेंट तो अच्छा खासा रहने वाला है, प्लस स्पिनर्स के लिए वो मदद नहीं है जो हम लोग सोच रहे हैं। रियल इलेवन पे जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि ट्रेडिंग हम लोग खेलेंगे, और क्योंकि थोड़ी सी अगर बैट फर्स्ट करेगी ना तो एक आध रुपया जो है ऊपर बढ़ने वाला है ट्रेडिंग के अंदर, ये ध्यान रखना, ठीक है। स्कॉटलैंड बैट फर्स्ट करेगा तो, तो रेफर कोड यूज करके ज्वाइन कर लीजिए। आ, वैसे एक ही मैच हेड टू हेड में हुआ था और वही मैच मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा मैच था। ये वाला मैच था जो वर्ल्ड कप के अंदर हुआ था, ग्रोस हाईलाइट के अंदर, जहाँ पर स्कॉटलैंड है अगेंस्ट द ऑस्ट्रेलिया 180 कर दिया था और 180 से हालांकि चेज कर लिया था लेकिन 180 कर दिया। तो यही सिनेरियो मैं ध्यान में रखते हुए आपको जो है वो टीम्स बना के बताऊंगा, है ना, ये आपको ध्यान रखना है। मैं ये ध्यान रख रहा हूँ कि 180 अगर कर सक रही है स्कॉटलैंड तो बहुत अच्छा है, क्योंकि एक्सपीरियंस तो ही है, मुंशी है, फिर मैकलैन ने जिन्होंने 60 का नॉक खेला था, फिर बैरिंगटन है 42 कर रहे हैं, ऑलराउंड वैल्यू प्रोवाइड करते हैं, प्लस क्रिस्टोफर ग्रीव्स है यहाँ पे, माइकल लिस्क है जो कि मुझे लगता है सबसे बड़े डिफरेंशियल है, ठीक है। और यहाँ से बॉलिंग में कौन कर रहा है, लिस्क करता है। देखो यही मेरा सबसे बड़ा एक डिफरेंशियल चॉइस हो सकता है, जो कि अगेंस्ट द हेड बॉलिंग तो करेगा, हालांकि विकेट मुझे लगता है कि बहुत कम चांस में हेड का विकेट मिलेगा, क्योंकि लेकिन फिर भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ लिस्क और वाट ऐसे प्लेयर होंगे जो कि गेम चेंज करेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना है। आ, बाकी आपको कोई चीज़ें यहाँ पे ज़्यादा ध्यान रखने वाली है नहीं है। आ, मैं सीधा अभी यहाँ से बढ़ता हूँ।
ये नंबर्स मैं आपको बता चुका हूँ अपने। आ, फिर रेला मैदित जो है जॉश हेजलवुड के प्लेस पे आए हैं। ज़्यादा लेंथी वीडियो नहीं करके आपको सीधा प्लेइंग इलेवन की तरफ बढ़ते हैं। मुंशी और माइकल जॉन्स ओपन करेंगे, Brandon McMullen, Richie Berrington, Matthew Cross, फिर यहाँ से माइकल लिस्क है, क्रिस्टोफर गिव्स है, मार्क वॉट है, क्रिस सोल, ब्रैड व्हील और शफियान शरीफ। तो आप कह सकते हैं प्राइम इलेवन के साथ में खेल रही है, अपने स्ट्रॉन्गेस्ट लाइनअप्स के साथ में जो है स्कॉटलैंड खेल रही है। तो ऑब्वियसली यहाँ पर स्कोर बनेगा, ये ध्यान रखना है। स्कॉटलैंड बैट फर्स्ट करेगा तो भी 150 तो मारने ही वाला है। तो ये टीम के तरफ से आपको बैटर्स लेने पड़ेंगे। शफियान शरीफ, ब्रैड व्हील और मार्क वट जो है वो डेथ फेज में बॉलिंग करने वाले हैं इनके लिए, और मार्क वट इनके सबसे मेन बॉलर आप लोग समझ लीजिए। हालांकि विकेट पे उतनी मदद स्पिनर को नहीं रहेगी, लेकिन ये ऐसे वो क्योंकि राइटी बैटर्स बड़े हुए हैं, देखें आप लोग कितने राइटी बैटर्स हैं, केवल ट्रेविस हेड को छोड़ दे तो सारे राइट हैंडेड बैटर्स हैं। तो ये इनकी ऑस्ट्रेलिया की लाइनअप्स रहेगी। Sean Abbott, Riley Meredith, Aaron Hardie probably ball in power play में बॉल करेंगे और उसमें नाथन एलिस भी मिलेंगे, आ, मुझे लगता है नई गेंद से इनको कराया जाएगा। और शॉन एबट और रिले मेरेडिथ आपको डेथ में मिलने वाले हैं। आरोन हार्डी और मार्कस स्टोइनिस कंफर्म नहीं रहेगा कौन बॉल करेगा, इसीलिए बहुत अच्छे से सिलेक्शन हम लोग करने वाले हैं। ओवर मेनली कौन कर सकता है, यहाँ से Sean Abbott, Riley Meredith, Nathan Ellis और एडम ज़ैम्पा, ये तो हो गए। उसके बाद मार्कस स्टोइनिस, आरोन हार्डी ये प्रोबेबली बॉल करने चाहिए। मिचेल मार्श मे भी बॉल करे या ना करे कोई कंफर्मेशन नहीं है। रिसेंट फॉर्म देखिए प्लेयर्स का, Josh Inglis with the bat ठीक ठाक कंट्रीब्यूशन किया है, लेकिन काफी डाउन आएंगे। बॉल फर्स्ट करिए टीम ऑस्ट्रेलिया, तो फिर भी आप लोग देख लीजिएगा, मैं शायद कंसीडर करना ही पड़ेगा इन्हीं को, क्योंकि क्रॉस जो है विद द बैट बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं करते, इंग्लिश बैटर चॉइस है, एक दो कैचेस भी आते हैं तो इजीली पॉइंट दिलाएंगे, तो मस्ट होंगे। बैट फर्स्ट में तो इनको मस्ट रखना ही है। बॉल सेकंड में आप लोग रोटेट कर सकते हैं क्रॉस के साथ में, ठीक है। बॉल फर्स्ट में है ना, ये ध्यान रखना, मैं थोड़ा कंफ्यूज नहीं हो जाऊं। यहाँ से फिर देखिए जैक फ्रेजर मैकगर्क है, ठीक ठाक फॉर्म से आ रहे हैं, अच्छा फॉर्म नहीं था इनका रिसेंटली में। ट्रेविस हेड मस्ट होंगे। Mitchell Marsh with the bat with the ball अभी कंट्रीब्यूशन नहीं किया, एज अ प्रॉपर बैटर खेल रहे हैं। बाकी Tim David, Cooper Connolly left arm spinner है, ठीक ठाक बॉलिंग कर लेते हैं, अब स्क्वाड में है, खेलेंगे या नहीं प्लेइंग इलेवन में देखते हैं, जगह बनती नहीं। जेवियर बार्टलेट को स्क्वाड में ऐड किया गया है, ब्रिस्बेन हीट के लिए खेलते हैं, एज अ एक्स फैक्टर काफी आए थे टीम के लिए। आ, बाकी आपके सामने है डेटा, आप लोग देख सकते हैं। एडम ज़ैम्पा, नाथन एलिस और एल मैदिथ है यहाँ पर प्लेइंग, ये इन सभी का डेटा है रिसेंट फॉर्म। बाकी यहाँ से देखिए इनकी तरफ से बैरिंगटन है जो कि कंसिस्टेंटली स्कोर कर रहे हैं, आ, बाकी ओलिवर जे हैरिस है और लिस्क हैं जिन्होंने स्कोर किया है, प्लस बॉलिंग से विकेट्स लिए हैं। और मैथ्यू क्रॉस है जो कि करंटली फॉर्म देखा तो ठीक ठाक चला है। ब्रैड क्यूरी जो कि इनके सबसे सक्सेसफुल बॉलर रहे हैं, अगर प्लेइंग इलेवन में खेलेंगे तो डेफिनेटली आपकी टीम में होने चाहिए क्योंकि विकेट टेकर बॉलर है। बाकी ये इनका कंप्लीट स्क्वाड है और उनके रिसेंट फॉर्म है ना। स्टेट्स भी आपको चाहिए तो मैं बता सकता हूँ। रिसेंटली हेड टू हेड में जो मैचेस हुआ था एक ही मैच वो ये स्कोर कार्ड में आपको बता चुका हूँ, मैं ज़्यादा आपके सामने डिस्कशन नहीं करने वाला हूँ। इस वेन्यू पे किसने खेला है, बैरिंगटन मुंशी हाईएस्ट स्कोरर है, दोनों ने अच्छे स्कोर किया। उसके बाद में मैकमिलन ने जिन्होंने स्कोर यहाँ पर किया है।
ओली हैरिस ने ठीक एक हाँ एक सेंचुरी लगाया, बाकी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है इनका। और क्रिस्टोफर गिब्स ने स्कोर किया जो कि लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है ये चीज़ें। लिस्क मेरे सबसे बड़े गेम चेंजर पिक होंगे और ब्रैड क्यूरी अगर खेल रहे हैं तो ये दो प्लेयर रहेंगे, है ना। अब यहाँ से आप लोग मैचअप्स देख लीजिए। मैचअप्स भी कोई एक ही मैच है हुआ है तो मैच भी फॉलो करने से मतलब नहीं है ये चीज़ें। इसमें आप लोग ये देख लीजिए फ्रेजर मैगर का टी ट्वेंटी डोमेस्टिक का डेटा, कूपर कॉनोली का डोमेस्टिक का डेटा, ठीक है। विद द बॉलिंग भी देख लीजिए और बैटिंग का भी देख लीजिए आप लोग, ठीक है। जो जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आप लोग नोट करते जाइए कौन कैसा खेलता है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आ, बाकी ये आपके सामने है। मैं सीधा बढ़ता हूँ अपनी टीम की तरफ, कैसे टीम बिल्ड हो रही है। देखो पहली कंडीशंस तो ये है कि हम लोग स्मॉल लीग का टीम इस मैच में नहीं खेलेंगे तो बेटर है, है ना। ग्रैंड लीग टारगेट कर रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया पहले बैट कर रहा है, उस केस में हम लोग टीम बना रहे हैं। हम लोग सीधा जा रहे हैं मुंशी की तरफ, ठीक है। अगर मुंशी जैसे अभी जी टी ट्वेंटी में तो विकेट कीपिंग कर रहे थे, अगर मुंशी इनकेस फ्लॉप होते तो ये आपको सीधे ही आपको ज़्यादा पॉइंट्स नहीं देने वाले। तो आप लोग सीधा इंग्लिश से स्टार्ट करेंगे अपनी टीम बिल्ड करना। इंग्लिश के बाद में यहाँ से मिचेल मार्श, ट्रेविस हेड, क्योंकि बैट फर्स्ट कर रही है यहाँ पे टीम, तो मैं इन दोनों को प्रीफर कर रहा हूँ अपनी टीम में। बैरिंगटन अभी अपनी टीम में कंसीडर नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ से, मैं सीधा बॉलिंग यूनिट की तरफ जा रहा हूँ। नेथन एलिस मेरी टीम में मस्ट होंगे, इनको ड्रॉप नहीं कर सकता। शॉन एबट देखेंगे, एडम जैम्पा रखना पड़ेगा, क्वालिटी स्पिन अटैक है इनके पास में। ब्रेड क्यूरी भले ही लाइनअप्स में नहीं है लेकिन खेलेंगे तो 12.68 का सिलेक्शन है, बॉलिंग फर्स्ट मस्ट हो जाते हैं, इनको भी रखना चाहिए। Mark Watt plus Brad Currie दोनों इंक्लूड कर लेना है। मेरेडिथ देख लीजिएगा, ओके ओके सिलेक्शन है, बहुत ज्यादा विकेट्स नहीं निकालते, तो ये अपनी टीम के कुछ कोर प्लेयर्स हो जाएंगे जिनको हम लोग अवॉइड नहीं करने वाले, ये हमारी टीम में रहेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन से माइकल स्टोइनिस मस्ट होंगे। लिस्क ऐसे प्लेयर हैं जो कि बहुत बड़े गेम चेंजर हो सकते हैं, हालांकि 85% सिलेक्शन है लेकिन ये सबसे बड़े गेम चेंजर पिक हो सकते हैं। तो ये एक टीम बन जाती है ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से। केवल मेरेडिथ को मैंने अवॉइड किया है स्कॉटलैंड की साइड से, सॉरी ऑस्ट्रेलिया की साइड से, बाकी सारे प्लेयर्स मैंने यहाँ से कवर कर लिए हैं। मेरेडिथ अगर बॉल फर्स्ट कर रहे हैं तो आप लोग रख सकते हैं, मैं थोड़ा सा रिस्क लेना चाहूंगा। होबार्ट के लिए खेला करते थे और विकेट्स भी ठीक ठाक ले लेते, बहुत ज़्यादा विकेट टेकर बॉलर भी नहीं है, लेकिन एक विकेट की उम्मीद तो हम लोग कर ही सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं लिस्क को क्या कर रहा हूँ यहाँ से, सॉरी लिस्क को अवॉइड नहीं करके, आ, क्योंकि लिस्क बैटिंग से कुछ कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, तो ब्रैड क्यूरी के प्लेस पे एक बार मेरेडिथ को अपनी टीम में डाल रहा हूँ टीम वन के अंदर। कैप्टन वाइस कैप्टनसी में स्टोइनिस क्योंकि बॉलिंग करेंगे प्लस बैटिंग करेंगे, हो सकता है बैटिंग ज़्यादा ना है लेकिन फिर भी स्टोइनिस को कैप्टनसी दिया जा सकता है, कुछ भी बॉल खेलेंगे लेकिन स्कोर करके दे सकते हैं। Secondary vice captain Travis Head बन रहे हैं मेरे, तो ये टीम नंबर फर्स्ट बन रही है जब बैट फर्स्ट कर रही होगी टीम कौन।
अपनी ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया अगर बैट क्या कर रही है, सेकंड कर रही है, यानी बॉलिंग फर्स्ट किया है इन्होंने, तब हम लोग क्या कर सकते हैं, तब भी विकेट कीपर सेक्शन से इंग्लिश ही हमारी टीम में रहेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं क्या चेंज करूंगा, मैं मेरेडिथ को अपनी टीम से अवॉइड करके मैं यहाँ से लिस्क को, सॉरी लिस्क मैंने यहाँ से लिया हुआ है, मेरेडिथ को मैंने अवॉइड कर लिया, बाकी और किसी को मैंने पिक कर रहा हूँ। ब्रैड क्यूरी मेरी टीम के अंदर, आ, जैसे ब्रैड क्यूरी है, इनको कैसे मैं फिट करूँ अंदर, एक बार मैं मार्क वॉट को ही ला रहा हूँ और बॉल फर्स्ट कर रही है टीम, ठीक है। एक ही मैं बॉलर रह रहा हूँ, या तो वो मार्क वॉट या ब्रैड क्यूरी, मार्क वॉट, ठीक है, पावर प्ले में बॉलिंग डालेंगे इसलिए। तो ये मेरे टीम हो रहा है, दस प्लेयर्स मेरे यहाँ से ये बन पा रहे हैं। एक प्लेयर मैं अब क्या करूँ, एक किसी पे मैं रिस्क लेने वाला हूँ, वो हो सकते हैं मेरी टीम के अंदर आरोन हार्डी, ठीक है। बॉलिंग नहीं किया तो फिर रिस्की कम हो जाएंगे, इसलिए फिर मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, मेरेडिथ को अपनी टीम में रख रहा हूँ। तो ये मेरी टीम के दस प्लेयर हो गए। एक फाइनलाइज प्लेयर जॉर्ज मुंसी अपनी टीम में या फिर रिची बैरिंगटन, इन दोनों में से कोई एक अपनी टीम में इंक्लूड हम लोग कर सकते हैं। बैरिंगटन थोड़ा कंसिस्टेंट दिखते हैं और अगर डोमिनेट कर गए पावर प्ले में बॉलर्स किसके, अपने स्कॉटलैंड के, सॉरी ऑस्ट्रेलिया के, तो फिर रिस्की हो जाएंगे। इसलिए अगेन टीम अब क्या करना है, वही रखना है। Nathan Ellis while bowling first आप लोग कैप्टनसी ठोक सकते हैं, एक पर, एक परसेंट ही लोगों का सिलेक्शन है, कैप्टनसी दे सकते हैं। वाइस कैप्टनसी अगेन आप लोग वाइस कैप्टनसी किसको दे सकते हैं, ट्रेविस हेड को। इसी का क्लोन करके बस क्या करना है, जस्ट कैप्टनसी देना है ट्रेविस हेड को, और वाइस कैप्टन आप लोग यहाँ से कर सकते हैं एडम ज़ैम्पा को, जो कि जनता कर रही है। ये तीन टीम का कॉम्बिनेशन है, जिसमें पहले तो बैट फर्स्ट करी होगी, जब बॉल फर्स्ट करी होगी तो ये दो कॉम्बिनेशन है, ठीक है। क्लियर कट समझ में आ गया है। और भी क्लियर होगा कब हमें, जब हमारे पास लाइनअप्स आ जाएगी। अगर हमें लगेगा ब्रैड क्यूरी खेल रहे हैं तो मार्क वुड और ब्रैड क्यूरी में हमारा रोटेशन रहेगा, बाकी हमारा रोटेशन ज्यादा नहीं करने वाले। लिस्क, ब्रैड क्यूरी और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मुंशी जो है फ्लॉप हो सकते हैं इस मैच में, तो मुंशी को मैं अवॉइड करके या तो बैरिंगटन को पिक करूं या फिर ऑलराउंडर क्रिस्टोफर गिब्स की तरफ जा सकता हूं। ये तीन से चार रोटेशन रहेंगे और हम लोग मेगा कॉन्टेस्ट में उतरने वाले हैं इस गेम के अंदर, ठीक है। आप भी मेरे साथ में उतरेगा, टीम आपको प्रॉपर मिलेगी और मैं कोशिश करूंगा एटलीस्ट दस टीम तो आपको बना के दूं। तो होपफुली आप लोग मेरे साथ टेलीग्राम चैनल पे भी जुड़ेंगे। यूजर नेम भी आपको बता ही चुका हूँ, फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.